Hello everyone, I am Pooja Rawat. Welcome to Adda247 School. In this video, we will study about absolute and relative measurement of dispersion and Lorenz curve. इससे पहले वाले यानी प्रीवियस वीडियो में हमने क्या पढ़ा था? इससे पहले वाले वीडियो में हमने पढ़ा था बच्चों स्टैंडर्ड डेविएशन क्या होता है, और उससे पहले वाले वीडियोस में हमने ये सारे जो टॉपिक्स हैं वो कवर किए। आई होप सो बच्चों कि आपने भी सारे टॉपिक पढ़ लिए होंगे, पर अभी तक किसी बच्चे ने नहीं पढ़े हैं तो आपको प्ले लिस्ट में सारे ही वीडियोज मिल जाएंगे। सो बच्चों स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक, जिसमें हम जानेंगे absolute और रिलेटिव मेजरमेंट क्या है। उसी के साथ हम जानेंगे बच्चों की lorenz curve क्या है। सो बच्चों जानते हैं absolute और relative measure of dispersion के बारे में। अब तक बच्चों हमने रेंज के बारे में पढ़ लिया, क्वार्टाइल डेविएशन के बारे में पढ़ लिया, Dispersion क्या होता है, मीन डेविएशन क्या होता है, स्टैंडर्ड डेविएशन क्या होता है हमने पढ़ लिया, और हमें पता भी है कि कैसे कैलकुलेट करते हैं। सो बच्चों जितना भी अब तक हमने पढ़ा है, हमने इस वाले चैप्टर में मेजरमेंट ऑफ Dispersion में वो सारे जो वैल्यूज हमने कैलकुलेट किए या सारे जो Dispersion कैलकुलेट किए, वो सारे जो मेजरमेंट थे बच्चों क्या थे, absolute थे। अब आप कहोगे मैम absolute कैसे, absolute होता क्या है, या फिर रिलेटिव और absolute में क्या डिफरेंस है। सो बच्चों absolute क्या कहता है, absolute मेजरमेंट कहता है कि जिस यूनिट में आप मेजरमेंट करोगे आपका रिजल्ट उसी यूनिट में आएगा। जैसे सपोज that आप बच्चों कोई भी जो वेरिएबल है उसकी वैल्यू, कोई भी डेटा है उसका जो मेजरमेंट है बच्चों आप किस में कर रहे हो, किलोग्राम में कर रहे हो, केजी में कर रहे हो। जैसे अपन यहाँ पे राइस ले लेते हैं, ठीक है, राइस का मेजरमेंट हम मान के चल रहे हैं कि हम केजी में उसको क्या कर रहे हैं, यहाँ पे उसका मेजरमेंट कर रहे हैं। सो आपका आंसर भी बच्चों जो आएगा ना, आपका जो मेजरमेंट आएगा या फिर आपका जो आंसर आएगा Dispersion का, वो भी किस में आएगा, किलोग्राम में। मतलब जिस यूनिट में हम लोग क्या करते हैं, मेजर करेंगे हमारे वैल्यूज को, उसी यूनिट में हमारा क्या आएगा बच्चों, आंसर आएगा। अगर हम मीटर में उसको कैलकुलेट करेंगे तो हमारा आंसर मीटर में आएगा, अगर हम लीटर में करेंगे तो लीटर में, अगर हम किलोग्राम में करेंगे तो किलोग्राम में, अगर हम रुपीज में करेंगे, पॉपुलेशन की नेशनल इनकम देखनी, अगर हम रुपीज में करेंगे तो हमारा आंसर किस में आएगा, रुपीज में आएगा। सो, बच्चों अगर हम absolute की बात करें, absolute measure of dispersion contain the same unit as a original data set. जो हमारा ओरिजिनल डेटा सेट है जिसको हमें कैलकुलेट करना है, जिसका हमें Dispersion देखना है बच्चों, उसका आंसर क्या होगा, सेम यूनिट में आएगा। ठीक है, जो हमारा डेटा सेट का मेजरमेंट है उसी से हमारा क्या होगा, हमारा जो आंसर आएगा वो सेम यूनिट में आएगा। Absolute measure of a dispersion indicate the amount of variation of set of values in term of unit of observation. Absolute measure of dispersion क्या इंडिकेट करता है बच्चों, ये इंडिकेट करता है कि जो हमारा सेट ऑफ वैल्यूज है उसमें कितना वेरिएशन है, वो वैल्यूज कितनी डिफर है एक दूसरे से। ठीक है, अगर हम ऑब्जर्वेशन कर रहे हैं, जिस यूनिट में ऑब्जर्वेशन कर रहे हैं उसी में हम देखेंगे कि हमारी वैल्यू कितनी वेरिएट कर रही है एक दूसरे से, कितना वेरिएशन है।
सिंपल सा है बच्चों, जैसे कि हमारे पास डेटा है, इनकम का डेटा है, सो हम यहाँ पे मेजरमेंट कैसे कर रहे हैं, इनकम से कर रहे हैं, रुपीज में कर रहे हैं। मेजरमेंट किससे कर रहे हैं, रुपीज में कर रहे हैं। सो हमारा आंसर भी क्या आएगा बच्चों, रुपीज में ही आएगा। सो बच्चों यहाँ पे ये, ये क्या हो गया, हमारा absolute measure of dispersion हो गया। Dispersion हमें पता है कि यहाँ पे जो एवरेज की वैल्यू है और अदर वैल्यू है वो आपस में कितनी डिफर है। सो बच्चों इसमें जो ऑब्जर्वेशन होगा, जो हमारा सेट होगा, उसी से हम क्या कर रहे हैं, यहाँ देख रहे हैं कि वैल्यूज में कितना डिफरेंस है उसी सेम यूनिट से। ठीक है बच्चों, क्या करेंगे, सेम यूनिट से। ओके मैम, ये हमें समझ में आ गया। अब रिलेटिव मेजर क्या कहता है? रिलेटिव मेजर बच्चों absolute मेजर के जस्ट अपोजिट है। हम यहाँ पे भी वेरिएशन देखेंगे, हम यहाँ पे डिफरेंस देखेंगे कि भाई जो वैल्यूज हैं उनमें कितना डिफरेंस है। ठीक है, पर मैम यहाँ पे जो हमारा डेटा का जो मेजरमेंट हम करेंगे और हमारा जो हमारा जो आंसर आएगा वो यहाँ पे बच्चों सेम यूनिट से मेजर नहीं होगा। सपोज that हमारी जो वैल्यूज हैं, जो हमें यहाँ पे डेटा दे रखा है, जो वैल्यूज दे रखी है, जो ऑब्जर्व हमें करनी है, ठीक है बच्चों, उनमें Dispersion देख रहे हैं। जैसे कि हमारा जो डेटा है बच्चों केजी में है, ठीक है, केजी में है, और अगर हम रिलेटिव मेजरमेंट कर रहे हैं सो जिससे हमारा आंसर आया, सो बच्चों यहाँ पे वो कोई भी मेजरमेंट लागू नहीं होगा। हम यहाँ पे बिना किसी मेजरमेंट के, बिना किसी यूनिट ऑफ मेजरमेंट के यहाँ पे क्या करेंगे बच्चों, रिलेटिव मेजर निकालेंगे। ठीक है, हमारा आंसर बच्चों यहाँ पे किसी भी यूनिट मेजरमेंट में नहीं आएगा, हमारा आंसर सिर्फ नंबर में आएगा। ठीक है, सिर्फ नंबर में आएगा। यहाँ पे हम कोई रुपीस नहीं लिखेंगे, कोई यूनिट, जो हमारा ऑब्जर्वेशन का जो यूनिट था, जैसे कि हमें बच्चों देखना है यहाँ पे कि लोगों की इनकम कितनी है, हमने रुपीस में हमारे पास ऑब्जर्वेशन दिया हुआ है, पर हमारा जो रिलेटिव मेजरमेंट आएगा उसमें कोई भी हम, हमारा डेटा आ गया, हमारे पास आंसर आ गया, पर हम उसको बच्चों यहाँ पे किसी भी यूनिट ऑफ मेजरमेंट में नहीं बताएंगे। ये क्या होता है बच्चों, इंडिपेंडेंट होता है मेजर से। सो हम कहेंगे relative measure of a dispersion are free from unit of the measurement of the observation. जो हम ऑब्जर्वेशन करेंगे बच्चों, जिस यूनिट में हम ऑब्जर्वेशन कर रहे हैं, जैसे कि हमारे पास राइस के ही बच्चों ऑब्जर्वेशन का डेटा है, सो हम उसको ऑब्जर्व करेंगे केजी में। ठीक है, किस में ऑब्जर्व करेंगे, हम उसको केजी में ऑब्जर्व करेंगे, पर हमारा जो आंसर आएगा बच्चों वो यूनिट से क्या होगा, फ्री होगा। हमारा जो आंसर आएगा, जैसे कि मान लो फाइव आंसर आया, सो हम वहां फाइव केजी नहीं बताएंगे। ठीक है, सो हमारा ये जो Dispersion होगा बच्चों वो क्या होगा, फ्री होगा, किससे, यूनिट से मेजरमेंट में। अब मैम ऐसा करने की कहाँ जरूरत है, सिर्फ हमें यूनिट ही तो लगानी है। ठीक है बच्चों, अब ऐसा करने की इसलिए जरूरत है ताकि हम इजीली कंपेयर कर सकें। ठीक है, जब हमारे पास कोई यूनिट ऑफ मेजरमेंट नहीं होगा सो मैम हम इजीली कोई भी डेटा को कंपेयर कर सकते हैं दूसरे डेटा से, इसीलिए मैम हम रिलेटिव मेजरमेंट करते हैं। Relative measure is sometime known as coefficient of dispersion as coefficient. ठीक है, हम इसको बच्चों कितनी बार क्या कहते हैं, हम इसको ज्यादातर टाइम जो है किस नाम से जानते हैं, कोएफिशिएंट ऑफ Dispersion के नाम से जानते हैं।
कोएफिशिएंट का मतलब क्या है? Mean a pure number that is independent of the unit of measurement. और कोएफिशिएंट का मीनिंग क्या है बच्चों कि ऐसी वैल्यू या ऐसा प्योर नंबर जो क्या है, जो किसी भी यूनिट ऑफ मेजरमेंट से क्या है मैम, इंडिपेंडेंट है, यहाँ पे किसी पे डिपेंडेंट नहीं है। हम उस नंबर को किसी भी मेजरमेंट यूनिट से नहीं दिखा सकते, ना तो रुपीज, ना केजी, ना मीटर, किसी से भी नहीं। वो सिर्फ एक नंबर होगा, ठीक है। क्या होगा? सिर्फ एक नंबर होगा ना, उसके लिए कोई भी मेजरमेंट यूनिट नहीं लगानी है। तो यही क्या हो गया हमारा रिलेटिव मेजरमेंट। अब बच्चों जब भी हम स्टडी करते हैं सो absolute और रिलेटिव मेजरमेंट दोनों निकालते हैं, पर रिलेटिव मेजरमेंट जो निकलता है बच्चों उसका डेटा जो होता है ज्यादा एक्यूरेट होता है। तो अगर हम बात करें when two or more series have to compared whether expressed in a same unit or a different unit, relative uh, dispersion is taken into account as the absolute dispersion may be erroneous or unfit for comparison if the series are originally in a different unit. देखो बच्चों, अगर हमें किसी भी सीरीज को, किसी भी डेटा को दूसरे किसी सीरीज से अगर कंपेयर करना है, ठीक है, हमारे पास एक डेटा है बच्चों केजी का, हमारे पास एक डेटा केजी का है और एक डेटा है हमारा मीटर का, ठीक है, हमारे पास एक डेटा केजी का है, एक डेटा है मीटर का। सो बच्चों इस केस में दोनों मेजरमेंट क्या हुए, अलग अलग हो गए, ठीक है। अब इन दोनों को कंपेयर हम किस में कर सकते हैं, हम कंपेयर कर सकते हैं मैम रिलेटिव मेजरमेंट में। वहीं अगर absolute मेजरमेंट आ गया सो मैम हम सिर्फ केजी का डेटा ही एक दूसरे से कंपेयर कर पाएंगे, ठीक है, केजी के डेटा को ही हम एक दूसरे से कंपेयर कर पाएंगे। वहीं अगर अगर हमारे पास ऑब्जर्वेशन सीरीज अलग अलग मेजरमेंट की है सो मैम हम रिलेटिव मेजरमेंट से इजीली इन दोनों में कंपेयर कर पाएंगे। अगर मैम हमारे पास absolute डेटा है उससे अगर हमें कंपेयर करना है सो उससे बहुत सारी एरर आने के चांसेस रहते हैं, ठीक है। और मैम अगर हम रिलेटिव मेजरमेंट करते हैं तो हमारा कोई भी एरर आने का चांसेस नहीं रहता है और हमें एकदम एक्यूरेट डेटा मिलता है। सो हम कहेंगे मैम यहाँ पे series are original in different unit, ठीक है, compare if it series are originally in a different unit, ठीक है बच्चों। सो यहाँ पे हम कहेंगे कि मैम रिलेटिव मेजरमेंट क्या है, ज्यादा एक्यूरेट है किससे, हमारे absolute मेजरमेंट से। और ये ज्यादातर क्यों है, क्योंकि मैम ये एक प्योर नंबर देता है जो कि क्या है, इंडिपेंडेंट है यूनिट ऑफ मेजरमेंट से, और इसको हम क्या कहेंगे, कोएफिशिएंट ऑफ dispersion कहेंगे, ठीक है बच्चों। सो ये हमने मैम जाना है absolute और रिलेटिव मेजरमेंट ऑफ dispersion के बारे में। आगे हम जानते हैं बच्चों, अब अलग अलग हमने क्या पढ़े थे, मेजरमेंट ऑफ dispersion पढ़े थे। So ma'am measurement of dispersion में जनरली चार है। पहला है रेंज, second is quartile deviation, then third is mean deviation and four is standard deviation. हमने ये चार मेजरमेंट पढ़े, इन चारों मेजरमेंट के हमने absolute मेजरमेंट देख लिए। ठीक है बच्चों, अब बारी है रिलेटिव मेजरमेंट की। सो बच्चों रेंज का हमारा रिलेटिव मेजरमेंट क्या रहेगा, तो अगर हम बात करें coefficient of range which is calculate as followed. अब बच्चों हमने क्या कहा था कि भाई अगर हमने रिलेटिव मेजरमेंट निकालना है सो हम उसको कैसे डिनोट करेंगे, कोएफिशिएंट से डिनोट करेंगे। सो रेंज का अगर हमें रिलेटिव मेजरमेंट निकालना है तो हम उसको कैसे बताएंगे, कोएफिशिएंट ऑफ रेंज से बताएंगे। फॉर्मूला क्या है बच्चों, L माइनस एस अपॉन में L प्लस S। अगर हम यहाँ पे याद करें बच्चों, सो हमारा रेंज का फॉर्मूला क्या था, absolute में हमारा रेंज का फॉर्मूला क्या था, हमारा रेंज का फॉर्मूला था ma'am R equal to L minus S. Lower value, sorry हमारी लार्जेस्ट वैल्यू को हमें स्मॉल वैल्यू से माइनस करना था और हमें क्या मिल जाता है यहाँ पे आर यानी रेंज मिल रहा था। अब बच्चों सिंपल सा है, कोएफिशिएंट ऑफ रेंज कैसे निकालना है, L minus S upon L plus S. L यानी लार्जेस्ट वैल्यू, S यानी स्मॉलेस्ट वैल्यू। चलो इसको एक क्वेश्चन के उससे कर लेते हैं। जैसे कि हम मान के चले L हमारे पास है मैम यहाँ पे 10 है और S यहाँ पे बच्चों कितना है, 2 है। अब बच्चों हम सबसे पहले इसका रेंज निकालेंगे। ठीक है मैम, रेंज निकाल लेते हैं। सो हमारा सेम फॉर्मूला है 10 माइनस 2, निकाल लेते हैं कितना आएगा रेंज। तो हमारा यहाँ पे आ गया मैम 8, हमारा क्या आएगा, आर आ जाएगा। रेंज हमारा कितना आ जाएगा, 8 आ जाएगा। इसको थोड़ा सा नीचे लिख देते हैं, है ना, यहाँ पे लिख देते हैं। हमारे पास L दिया हुआ है कितना है, 10 है और S दिया हुआ है हमारे पास 2 है। तो हमारा यहाँ पे बच्चों R आ गया, दैट इज 8। ये हमने निकाल लिया मैम। अब बारी है किसकी, अब बारी है कोएफिशिएंट ऑफ रेंज निकालने की। हमें रिलेटिव मेजरमेंट भी तो निकालना है, निकाल लेते हैं मैम। सो हमारा L यहाँ पे दिया हुआ है कितना है, 10 माइनस 2 अपॉन 10 प्लस 2। सॉल्व करते हैं बच्चों इसको, जब सॉल्व करेंगे तो ऊपर आ जाएगा 8 और नीचे आ जाएगा 12। अब इसको सॉल्व करते हैं तो कितना आएगा, सॉल्व कर लेते हैं इसको कैलकुलेटर से। सो हम कहेंगे 8 अपॉन 12। सो हमारा यहाँ पे रेंज क्या आ जाएगा बच्चों, 0.67 हमारा क्या होगा, रेंज आ जाएगा। और ये वाला रेंज क्या है, कोएफिशिएंट ऑफ रेंज। कितना इजी है, बहुत इजी है। सबसे सिंपलेस्ट जो मेथड था बच्चों हमारा रेंज ही था, और रेंज में कोएफिशिएंट ऑफ रेंज कैसे निकालना ये हमने देख लिया। आई होप सो बच्चों कि आपको भी समझ में आ गया होगा। कोएफिशिएंट ऑफ रेंज निकाल दिया। अब बच्चों कोएफिशिएंट ऑफ क्वार्टाइल डेविएशन भी निकाल लेते हैं। जो हमने कोएफिशिएंट ऑफ रेंज निकाला वैसे ही हमारा कोएफिशिएंट ऑफ क्वार्टाइल डेविएशन भी आ जाएगा। कोएफिशिएंट ऑफ क्वार्टाइल डेविएशन का फॉर्मूला क्या है बच्चों, इजी सा फॉर्मूला है ma'am, Q three minus Q one upon Q three plus Q one. वही बच्चों अगर हम क्वार्टाइल डेविएशन का फॉर्मूला देखें, क्वार्टाइल डेविएशन हमारा absolute मेजरमेंट में देखें तो उसका फॉर्मूला क्या था, Q3 minus Q1 upon two. ये हमारा किसका फॉर्मूला था, यहाँ पे क्वार्टाइल डेविएशन का था, absolute का, और कोएफिशिएंट ऑफ क्वार्टाइल डेविएशन जो कि हमारा रिलेटिव मेजरमेंट है, इसका फॉर्मूला है Q3 minus Q1 Q3 plus Q1, same है इसकी जगह, ठीक है बच्चों। सो मैम अगर हम बात करें, सो एक क्वेश्चन ले लेते हैं। Q3 हमें दिया हुआ है यहाँ पे, let us suppose that 25 और Q1 यहाँ पे दिया हुआ है बच्चों 5, ठीक है मैम। अब बच्चों इससे हमें सबसे पहले क्या निकालना है, सबसे पहले हम QD निकाल लेते हैं, क्वार्टाइल डेविएशन निकाल लेते हैं, ठीक है। 25 माइनस फाइव अपॉन टू, ठीक है। 25 में से 5 को माइनस करेंगे कितना आएगा 20, 20 में से 2 को डिवाइड कर देंगे कितना आ गया हमारा 10। 10 हमारा क्या आ गया मैम, क्वार्टाइल डेविएशन आ गया है, ठीक है। अब बच्चों क्वार्टाइल डेविएशन आ गया तो कोएफिशिएंट ऑफ क्वार्टाइल डेविएशन भी निकाल लेते हैं। इसको थोड़ा सा इधर लिख लेते हैं ताकि हमें समझने में आसानी होगी। इसको भी थोड़ा सा इधर लिख लेते हैं। हमारा क्वार्टाइल डेविएशन का फॉर्मूला है Q3 minus Q1 upon two. So हमारा Q3 यहाँ कितना था, 25 minus five upon two. Okay ma'am, हमने निकाल दिया। हमारा QD कितना आएगा, हमारा QD आएगा 10। अब मैम हम कोएफिशिएंट ऑफ क्वार्टाइल डेविएशन भी निकाल लेते हैं, तो देख लेते हैं Q3 minus Q1 कितना है, Q3 कितना है मैम, सिंपल है 25 minus five upon twenty five plus five. थोड़ा सिंप्लीफाई कर लेते हैं, यहाँ 20 आ गया और यहाँ कितना आएगा मैम, 30 आ जाएगा। अब बच्चों निकालो, इसको कैलकुलेट करेंगे। जब इसको कैलकुलेट करेंगे तो हमारा आंसर यहाँ पे क्या आएगा, हमारा 20 अपॉन थर्टी। सो हमारा आंसर यहाँ पे भी कितना आया, 0.67 हमारा क्या आएगा बच्चों, आंसर आ जाएगा। 0.67 क्या आया हमारा आंसर आएगा। तो बच्चों हमने कोएफिशिएंट ऑफ क्वार्टाइल डेविएशन कैसे निकालते हैं ये भी हमने देख लिया। absolute और रिलेटिव मेजरमेंट साथ साथ चल रहे हैं बच्चों। हम थोड़ा absolute मेजरमेंट जो हमने निकाले थे उसका भी फॉर्मूला लिख रहे हैं और जो हमने रिलेटिव मेजरमेंट निकाल रहे हैं उसका तो फॉर्मूला साथ साथ में देख ही रहे हैं। आगे बढ़ते हैं बच्चों और बात करते हैं मीन डेविएशन की। अब बच्चों रेंज और क्वार्टाइल डेविएशन अगर आपको याद है तो हमने क्या पढ़ा था, यहाँ पे कोई भी एवरेज नहीं निकाला जाता है, रेंज और क्वार्टाइल डेविएशन एवरेज नहीं निकाला जाता है, बल्कि जो वैल्यूज हैं वो एक दूसरे से कितना डिफर है यही हम देखते हैं। अब बच्चों मीन और जो हमारा स्टैंडर्ड डेविएशन है इन दोनों को हम कैसे कैलकुलेट करते हैं। सो मैम हम सबसे पहले एवरेज निकालते हैं और देखते हैं कि एवरेज से जो दूसरी वैल्यू है उनमें कितना डिफरेंस है, उनमें कितना वेरिएंस है। ठीक है बच्चों, सो अगर हम मीन डेविएशन की बात करें, सो मीन डेविएशन का हमारा कोएफिशिएंट ऑफ मीन डेविएशन कैसे निकलेगा? मीन डेविएशन हम दो टाइप से कैलकुलेट करते थे, पहला अर्थमेटिक मीन से, दूसरा था मैम मीडियन से। सो मैम अगर हम कोएफिशिएंट ऑफ मीन डेविएशन निकाल रहे हैं अर्थमेटिक मीन से, किससे? अर्थमेटिक मीन से। सो हम कैसे निकालेंगे? तो सिंपल सा है, जो हमारा मीन डेविएशन अर्थमेटिक मीन से आया है उसको हम डिवाइड कर देंगे किससे? हमारा अर्थमेटिक मीन से। वही ma'am coefficient of mean sorry median deviation हमें निकालना है। सो कैसे निकालेंगे? सो सिंपल सा है, यहाँ पे मीन uh, डेविएशन जो कि हमने मीडियन से निकाला है उसको डिवाइड कर देंगे हम बच्चों किससे? मीडियन से। अब बच्चों सिंपल सा है, मीन डेविएशन कैसे निकालते थे? अगर आपको याद है दोनों के फॉर्मूले सेम ही थे। मीन डेविएशन निकालने का फॉर्मूला था sigma F modular D upon sigma F. ये हमारा क्या था मैम? फॉर्मूला था। अगर हमें अर्थमेटिक मीन से निकालना है तो हम यहाँ पे क्या लिख देते थे? अर्थमेटिक मीन। और अगर हमें मीडियन से निकालना है तो हम यहाँ पे क्या लिख देते थे? मीडियन लिख देते थे। पर दोनों का फॉर्मूला क्या था? सेम था। ठीक है बच्चों, सो हम कहेंगे मैम दोनों किस तरह से निकाला जाता है सेम है, सेम ही है। देखो जो जिसका मेजरमेंट यूनिट है ना उसी से क्या करना है, हमें उसको डिवाइड करना है। जैसे अगर हम मीन डेविएशन की बात करें तो दो तरीके से निकलता है, अर्थमेटिक मीन से और मीडियन से। अगर हम मीन डेविएशन को अगर हमने अर्थमेटिक मीन से निकाला है सो हम मैम हम यहाँ पे मीन डेविएशन को अर्थमेटिक मीन से क्या करेंगे, डिवाइड कर देंगे। अगर हमने मीन डेविएशन मीडियन से निकाला है सो हम क्या करेंगे, मीन डेविएशन को डिवाइड कर देंगे किससे, मीडियन से। क्लियर है बच्चों? सो यहाँ पे मीन डेविएशन का कोएफिशिएंट ऑफ मीन डेविएशन कैसे निकलेगा हमने देख लिया, ये हमारा रिलेटिव मेजरमेंट हो गया। आगे बढ़ते हैं बच्चों, अब बात करते हैं स्टैंडर्ड डेविएशन की। सॉरी यहाँ पे स्टैंडर्ड डेविएशन आएगा, स्टैंडर्ड डेविएशन। ठीक है बच्चों, ये हमारा स्टैंडर्ड डेविएशन है। अब बच्चों स्टैंडर्ड डेविएशन का हमारा रिलेटिव मेजरमेंट है वो हमारा कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएंस होगा। याद रखना जो हमारा स्टैंडर्ड डेविएशन है बच्चों उसका जो वेरिएंस है, सॉरी उसका जो रिलेटिव मेजरमेंट है, हम यहाँ पे कोएफिशिएंट ऑफ स्टैंडर्ड डेविएशन नहीं करेंगे, बल्कि हम क्या कहेंगे, कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएशन कहेंगे। और सबसे ज्यादा यूज होने वाला बच्चों, सबसे रिलायबल जो हमारा मेजरमेंट है रिलेटिव मेजरमेंट में, वो हमारा कौन सा स्टैंडर्ड डेविएशन है। ये हमने पढ़ा था बच्चों, चाहे absolute हो चाहे हमारा रिलेटिव हो, सबसे ज्यादा यूज होने वाला और सबसे एक्यूरेट जो हमारे रिजल्ट देता है वो स्टैंडर्ड डेविएशन ही देता है। सो मैम अगर हम कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएंस की बात करें, सो कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएंस कैसे निकलता है? सिंपल सा है, स्टैंडर्ड डेविएशन को हमें अर्थमेटिक मीन से क्या करना है, डिवाइड करना है और मल्टीप्लाई करना है किससे, हंड्रेड से।
हम इसको बच्चों थोड़ा सिंप्लीफाई फॉर्म में ऐसे भी लिख सकते हैं। हमारा स्टैंडर्ड डेविएशन का जो सिंबल है लिख दिया मैम, हमारा अर्थमेटिक मीन का जो सिंबल है लिख दिया, और हम इसको क्या करेंगे, मल्टीप्लाई कर देंगे किससे, हंड्रेड से। ठीक है बच्चों, कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएंस हमने देख लिया मैम। इतना इजीली छोटा सा हमने स्टैंडर्ड डेविएशन का हमने हमारा जो सिंबल था वो लगा दिया, और मैम अर्थमेटिक मीन का जो सिंबल था वो लगा दिया और मल्टीप्लाई कर दिया हंड्रेड से। स्टैंडर्ड डेविएशन अर्थमेटिक मीन से ही निकलता है, उसका एवरेज अर्थमेटिक मीन ही होता है बच्चों। ठीक है, बहुत सारे फॉर्मूले थे, चार फॉर्मूले थे, जिसमें से अगर हम बात करें चार मेथड थे। पहला था अगर हम अज्यूम मीन लें, दूसरा था मैम एक्चुअल मीन लेते हुए डायरेक्ट मेथड था, फिर स्टेप डेविएशन मेथड था। सारे में अलग अलग हमारे फॉर्मूलेज लगेंगे, पर हमारा जो हमारा रिलेटिव मेजरमेंट निकलेगा वो क्या होगा, सेम ही होगा। अगर आपको याद है बच्चों तो स्टैंडर्ड डेविएशन में हमने देखा था जो फोर मेथड है, अगर सेम डेटा है और फोर मेथड का हम यूज कर रहे हैं, कोई भी मेथड हम ले लें, सारी वैल्यू क्या आएगी, एक जैसी आएगी, सारा स्टैंडर्ड डेविएशन सबका क्या आएगा, एक जैसा ही आएगा। सो मैम हम कहेंगे it is usually express in a percentage term and is the most commonly used relative measure of the dispersion. ये जो मैम स्टैंडर्ड हमारा ये जो आएगा कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएशन, वेरिएंस वेरिएशन आएगा, variance sorry coefficient of variance आएगा, ये हमेशा किस में शो होगा हमें, हम इसको एक्सप्रेस करेंगे परसेंटेज में। और मैम ये हमारा सबसे ज्यादा यूज होने वाला रिलेटिव मेजरमेंट है। ठीक है बच्चों, सो कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएंस कैसे निकालते हैं ये हमने देख लिया, इजी है। ठीक है बच्चों, अब बात कर लेते हैं, अब हमारा जो बच्चों जितना भी मेजरमेंट का जो पोर्शन था न्यूमेरिकल मेजरमेंट का वो कंप्लीट हुआ। अब बात कर लेते हैं हमारा जो लास्ट मेजरमेंट है, जिसको हम यहाँ पे मेजरमेंट करते हैं Dispersion का, किसके थ्रू, ग्राफ के थ्रू। और बच्चों उस ग्राफ के थ्रू अगर हम मेजर कर रहे हैं Dispersion का, सो हम उसको किस नाम से जानते हैं, lorenz curve के नाम से जानते हैं। किस का, किस नाम से जानते हैं, lorenz curve के नाम से। कर्व बना के अगर हम किसी भी वैल्यू में यहाँ पे Dispersion देखते हैं, उसको मेजर करते हैं, तो बच्चों ये वाला जो ग्राफ होगा वो क्या होगा, हमारा lorenz curve होगा। क्या बताता है, Lorenz curve is a graphically representation of distribution of income and wealth within a population. Lorenz curve क्या बताता है, जनरली ये जो बनाया गया था प्रोफेसर लॉरेंज ने बनाया था, ये ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन था। क्या बताता था, ये बताता था कि जो यहाँ पे इनकम और वेल्थ का जो डिस्ट्रीब्यूशन हुआ है, जो पॉपुलेशन है उनके बीच में, वो किस तरह से हुआ है, इसके बारे में बताता था। और इसी से इसी से Dispersion मेजरमेंट करना स्टार्ट हुआ। ठीक है बच्चों, a geograph a geograph sorry a graphical measure called Lorenz curve is available for estimated inequality in distribution. अब बच्चों जो ये ग्राफिकल मेजरमेंट है जिसको हम lorenz curve कहते हैं, ये क्या बताता है, इसने एस्टिमेट किया कि जो यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूशन हो रहा है इनकम और वेल्थ का पॉपुलेशन में, इनमें क्या है, इनमें इक्वालिटी नहीं है, बल्कि इनमें क्या है, डिस्ट्रीब्यूशन में इनइक्वालिटी है। तो बच्चों इसी को मेजरमेंट करने के लिए ये बनाया गया था। Lorenz curve use the information express in a cumulative manner to indicate the degree of inequality. अब बच्चों इसको बनाने के लिए, इसको यूज करते टाइम हमें क्या देखना है, जो इंफॉर्मेशन दे रखी है उसको हमें क्यूमुलेटिव मैनर में क्या करना है, यहाँ पे बताना है, ठीक है, उनको इंडिकेट करना है और यहाँ पे बताना है भाई कितनी इनइक्वालिटी है यहाँ पे जो डिस्ट्रीब्यूशन हुआ है उसमें। आगे बच्चों, it is specially useful to in compare of variability in two or more distribution by drawing two or more Lorenz curve on the same axis. यहाँ पे बच्चों ये यूजफुल कब आता है, यहाँ पे दो और दो से ज्यादा जब मेजरमेंट हमें वेरिएबिलिटी दी हुई है, ठीक है, दो या दो से ज्यादा हमें डिस्ट्रीब्यूशन दिया हुआ है और उसका हमें क्या निकालना है, यहाँ पे देखना है कितना डिफरेंस है वैल्यूज में, कितनी इनइक्वालिटी है। तो बच्चों यहाँ पे हम दो और दो से अधिक, दो और दो से ज्यादा हम क्या बना सकते हैं, lorenz curve बना सकते हैं। किसमें, सेम एक्सिस पे हम lorenz curve बना सकते हैं। सिंपल सा है बच्चों, अब तक हम लोग क्या देख रहे थे, Dispersion देख रहे थे नंबरिक टर्म में, न्यूमेरिकल टर्म में देख रहे थे, जिसमें हमारे जो चारों जो मेजरमेंट थे कौन कौन से, पहला range, second quartile deviation, third mean deviation and fourth हमारा स्टैंडर्ड डेविएशन। चारों ही क्या थे, हम लोग Dispersion देख रहे थे, डिफरेंस देख रहे थे, ठीक है, हम वेरिएबिलिटी देख रहे थे किसमें, इन चारों में एज अ नंबरिकल, हम न्यूमेरिकल फॉर्म में इनमें देख रहे थे। पर lorenz curve क्या कहता है, lorenz curve कहता है कि भाई Dispersion है, अगर वैल्यूज में Dispersion है सो हम उसको कैसे करेंगे, ग्राफ में रिप्रेजेंट करेंगे, ठीक है। और इसको सबसे पहले बनाया कब था, इसको डॉक्टर यहाँ पे प्रोफेसर लॉरेंज ने बनाया था। कब बनाया था, इन्होंने बताया था कि भाई जो इनकम और वेल्थ का जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो पॉपुलेशन में किस तरह से है, उस कंट्री की पॉपुलेशन में किस तरह से, और उसी के बेसिस पे उन्होंने देखा कि इनइक्वालिटी है डिस्ट्रीब्यूशन में, इक्वालिटी नहीं है। इक्वालिटी होती तो यहाँ पे बच्चों डिफरेंस तो होता ही नहीं, ठीक है, Dispersion तो होता ही नहीं, पर यहाँ पे हम देखेंगे कि इनइक्वालिटी है और इस इनइक्वालिटी को भी बच्चों यहाँ पे क्या करा है, शो किया गया था हमारे कर्व में, और उसी कर्व में हमें क्या मिल गया, यहाँ पे मेजरमेंट करने को मिल गया Dispersion, और यही क्या है बच्चों, lorenz curve है, ठीक है। दो से दो या दो से अधिक हमें, दो या दो से ज्यादा अगर हमें यहाँ पे देखना है बच्चों, कंपेयर करना है, वेरिएबिलिटी कंपेयर करनी है वैल्यूज में, सो हम एक ही ग्राफ में ज्यादा से ज्यादा lorenz curve बना सकते हैं, ठीक है, जिन जिन का देखना है, ठीक है बच्चों। सो हम यहाँ पे डिग्री ऑफ इनइक्वालिटी देखते हैं।
अब बच्चों इसको निकालने के कौन-कौन से स्टेप हैं, आखिर हम कैसे जो हमारा lorenz curve है वो बनाएंगे। सो बच्चों यहाँ पे कंस्ट्रक्शन ऑफ lorenz curve के बारे में बताया गया है, तो हमें कौन-कौन से स्टेप हैं वो फॉलो करने पड़ेंगे। सो सबसे पहला स्टेप है calculate class mid point to obtain. हमारे पास वैल्यूज दी हुई है, हमारे पास इंटरवल भी होगा और मैम हमारे पास जो है फ्रीक्वेंसी भी होगी। अब बच्चों जो हमारी क्लास इंटरवल है उससे हमें सबसे पहले क्या निकालना है, मिड पॉइंट निकालना है, एमपी की कैलकुलेशन करनी है। फिर जो बच्चों मिड पॉइंट निकला है उसको हमें मल्टीप्लाई करना है किससे, हमें उसके क्लास फ्रीक्वेंसी से मल्टीप्लाई करना है, ठीक है, एफ एक्स करना है। उसके बाद में बच्चों express frequency in each class as a percentage of the total frequency. अब बच्चों हमारे पास जो फ्रीक्वेंसी आई है, ठीक है, हमारे ईच क्लास की जो फ्रीक्वेंसी है उसका हमें परसेंटेज बनाना है, ठीक है, उसका क्या करना है, परसेंटेज बनाना है। सारा करेंगे बच्चों, एक एक करके समझेंगे। Express total income of each class as a percentage of the grand total income of all class, all class together, ठीक है। अब बच्चों जो टोटल इनकम है ईच क्लास की उसको हमें क्या करना है, परसेंटेज पे हमें उसको बताना है। Prepare less than cumulative frequency और क्यूमुलेटिव इनकम। फिर क्या करना है बच्चों, लेस देन क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी और या फिर हमें लेस देन क्यूमुलेटिव इनकम के बारे में बताना। The cumulative frequency of employ, इसके बारे में बताना है। The cumulative income going to these person, draw a line joint. उसके बाद में हमें क्या करना है बच्चों, ड्रॉ करना है एक कर्व, उसके बाद में हमें क्यूमुलेटिव परसेंटेज देखना है। अब बच्चों कैसे करेंगे, सो हमारे पास डेटा दिया हुआ है, हमने पहले से ही एक डेटा लिख रखा है बना के। सो बच्चों इसमें किस तरह से हम बताएंगे, ठीक है। Given below are the monthly income of employees of a company, ठीक है, एक कंपनी में बच्चों जो एम्प्लॉयज की इनकम है वो दी हुई है। अब बच्चों हमारा सबसे पहला स्टेप अभी यही मान के चलो कि हमारे पास दो ही यहाँ पे क्या है बच्चों डेटा है। कौन कौन सा, हमारे पास क्लास इनकम है, यानी हमारा सॉरी इनकम क्लासेस दी हुई है, क्लास इंटरवल दिया हुआ है, और हमें यहाँ पे बच्चों क्या दी हुई है, फ्रिक्वेंसी दी हुई है, ठीक है। हमें यहाँ पे क्या दी हुई है, सॉरी ये रही फ्रिक्वेंसी, ये हमें फ्रिक्वेंसी दी हुई है। अभी यहाँ पे यह मान के चलो कि हमारे पास क्या है, हमारे पास दो ही डेटा है, सॉरी एक सेकेंड, सिर्फ हमें फ्रिक्वेंसी ये और ये दी हुई है, ठीक है मैम। अब हमें सबसे पहला स्टेप क्या करना है, तो सबसे पहला क्या कहा है कि भाई मिड पॉइंट कैलकुलेट करो, ठीक है मैम। हमने सबसे पहले मिड पॉइंट कैलकुलेट किया, कैसे किया, इन दोनों को ऐड करके डिवाइड कर दिया टू से, ठीक है। तो हमारा मिड पॉइंट आ गया 2500, 7500, 15,000, 30,000 एंड 45,000, ठीक है मैम। अब बच्चों अगला क्या था, अगला था मैम क्या करना था, जो हमने क्या करा था, मिड पॉइंट कैलकुलेट किया था, उसको मल्टीप्लाई करना था फ्रीक्वेंसी से। ठीक है मैम, हमारी फ्रीक्वेंसी ये रही 10, 20, 36, 4, 20, 40 और 100। ठीक है मैम, ये हमारी फ्रीक्वेंसी। अब मैम इस फ्रीक्वेंसी को हमें यहाँ पे क्या करना था, एक second, okay, frequency of class F X, ठीक है, ये है फ्रीक्वेंसी, सॉरी सॉरी बच्चों, ये है फ्रीक्वेंसी, एक सेकेंड, ये है हमारी, एक सेकेंड एक सेकेंड एक सेकेंड एक सेकेंड, ये है हमारी फ्रीक्वेंसी। ठीक है, ये है हमारी फ्रीक्वेंसी, ये हमारा मिड पॉइंट आ गया और ये हमारी क्लास इंटरवल, ये फ्रीक्वेंसी है मैम। अब क्या करना है, यहाँ पे इन दोनों को मल्टीप्लाई कर देना है। ठीक है, सो अगर हम इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे, बेटा मिनट, इन दोनों को मल्टीप्लाई करके देख लेते हैं, यही आंसर आएगा क्या हमारा, 2500 मल्टीप्लाई 5, हाँ बिल्कुल। इन दोनों को अब क्या करना है मैम, जो हमारा मिड पॉइंट आया है इसको और हमें मल्टीप्लाई करना है किससे, हमारा एमपी से। हमारा मिड पॉइंट और फ्रीक्वेंसी को जब मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास टोटल इनकम आ जाएगी। 2500 को 5 से मल्टीप्लाई करा तो 12,500, 7500 को 10 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 75,000, देन हमने फिफ्टी, 15,000 को हमने 18 से मल्टीप्लाई किया तो हमारे पास 2,70,000 आ गया। ठीक है मैम, ये हमें पता चल गया। हमने मिड पॉइंट कैसे निकालते हैं हमें आता है, फ्रीक्वेंसी पहले से दी हुई है। अब हमें क्या करना था, मिड पॉइंट से फ्रीक्वेंसी को मल्टीप्लाई करना था, तो हमारे पास क्या आ जाता, टोटल इनकम आ जाती। ठीक है मैम, इतना हमने कर लिया ईच क्लास परसेंटेज। ठीक है, ये हमने कर लिया, मल्टीप्लाई करके हमने ये निकाल दिया टोटल इनकम। अब क्या करना है, हमें ईच क्लास की फ्रीक्वेंसी से क्या करना है, उसका परसेंटेज बनाना है। ठीक है मैम, तो हमारा यहाँ पे क्लास फ्रीक्वेंसी की अगर हम बात करें, ठीक है, अब बच्चों यहाँ पे फ्रीक्वेंसी का परसेंटेज कैसे बनेगा, इसका जो टोटल होगा, इसका टोटल 50 है, 50 को अगर हम 50 का 5% देखेंगे 50 में से तो कितना परसेंट है, सो 10% है। 10 जो है 50 का कितना परसेंट है मैम, 20% है। ठीक है, देखो कैसे निकालना है, 5 अपॉन 50 मल्टीप्लाई बाय 100, ठीक है, ऐसे करना है। जब हम इसको ऐसे करेंगे मैम तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, 10 आएगा, यहाँ पे 20, यहाँ पे 36, इस तरह से हमारा क्या होगा बच्चों, आंसर आ जाएगा। ठीक है, क्लियर हो गया। हमने परसेंटेज निकाला है फ्रीक्वेंसी का, 10% है, 20% है, 36, 30। ठीक है बच्चों, कैसे निकालना है समझ में आ गया ना। इसका टोटल है 50 और अब 5 को डिवाइड कर दो 50 से और मल्टीप्लाई कर दो 100 से, तो क्या आएगा, 10 हमारा आ जाएगा। 10 को डिवाइड कर दो 50 से और मल्टीप्लाई कर दो 100 से, 18 को डिवाइड कर दो 50 से और मल्टीप्लाई कर दो 100 से, 10 को और 7 को भी ऐसे ही डिवाइड करना है 50 से और मल्टीप्लाई कर देना है 100 से। इतना ही है बच्चों। अब बच्चों हमने परसेंटेज निकाल लिया फ्रीक्वेंसी का, अब हमें परसेंटेज निकालना है टोटल इनकम का। कैसे निकालेंगे, सिंपल सा है मैम। इसको क्या करना है, हमें पहले यहाँ पे क्या करना है, ऐड करना है। देन जैसे हमने फ्रीक्वेंसी का परसेंटेज निकाला वैसे टोटल इनकम का भी परसेंटेज निकाल लेंगे। जब हम इनका टोटल करेंगे बच्चों, जितनी भी इसकी टोटल आएगी यहाँ पे 12,500 से उस टोटल को यहाँ पे डिवाइड करना है और मल्टीप्लाई कर देना 100 से। सो हमारा यहाँ पे नंबर ऑफ टोटल इनकम आ गई। अब बच्चों देखो, ध्यान से देखो, अगर हम बात करें जो 0 से 5000 में जो एम्प्लॉयज हैं जिनकी इनकम है वो उनको यहाँ पे इनकम का डिस्ट्रीब्यूशन कितना हो रहा है 1.29, ठीक है। अब बच्चों एक ग्रुप है 40 से 40,000 से लेकर 50,000 जो एक क्लास है, इसमें बच्चों कितने जो है हमारे एम्प्लॉय यहाँ पे हैं, टोटल इनकम उनकी कितनी है thirty two thirty two point three nine उनकी इनकम है, ठीक है। एक तरह से क्या कर रहा है ये इनइक्वालिटी बता रहा है डिस्ट्रीब्यूशन का, ठीक है बच्चों। सो हमने यहाँ पे मैम अगर हम बात करें सो हमने यहाँ तक का पूरा कर लिया, ठीक है, यहाँ तक का, इवन यहाँ तक का हमने पूरा कर लिया, इनकम का भी हमने परसेंटेज देख लिया, ठीक है बच्चों। अब हमें क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी बनाना है, ठीक है। सो इसी से हम क्या बनाएंगे, इस वाले से हम क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी बनाएंगे। सो हमारा यहाँ पे इनकम क्लास कैसे बनाना है, सो सबसे पहले हमें लेस देन इनकम का हमें यहाँ पे क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी कर्व बनाना है, ठीक है मैम। यहाँ पे पहले 1 2 3 4 5, ठीक है, यहाँ पे less than income, less than income, ठीक है। अब लेस देन इनकम कितनी है, 0 टू 5000, तो हमारा लेस देन 5000, तो यहाँ पे लिख देते हैं लेस देन 5000, ठीक है मैम। आगे 10,000 से लेस देन 10,000, तो हम कहेंगे लेस देन 10,000, ठीक है मैम। वैसे ही अगला आ जाएगा less than 20,000, 40,000 and 50,000, less than 20,000, 30,000, 40,000 and 50,000, ठीक है, 50,000। अब बच्चों इनकी फ्रीक्वेंसी देख लेते हैं, फ्रीक्वेंसी कितनी है। अगर हम बात करें तो मैम यहाँ पे ये वाली, ये वाली फ्रीक्वेंसी लेंगे, ठीक है। सो हमारी फ्रीक्वेंसी क्या है, percentage of frequency. So ma'am यहाँ पे क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी, ओके, ठीक है। सो यहाँ पे परसेंटेज ऑफ फ्रीक्वेंसी देखेंगे बच्चों, सो हमारी परसेंटेज ऑफ फ्रीक्वेंसी अगर हम एफ की बात करें और यहाँ पे सी एफ निकालना हमें, एफ कितना है 10, 20, then 36, then 20, then हमारे यहाँ कितना है 14। अब मैम इसका क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी निकालना है। हाँ, हमने जो परसेंटेज लिया है फ्रीक्वेंसी का वो लेना है, ये वाली फ्रीक्वेंसी नहीं लेनी है, ठीक है। हमने जो परसेंटेज निकाला है फ्रीक्वेंसी का वो लेना है बच्चों। अब बच्चों फ्रीक्वेंसी निकालेंगे, सो हमारा क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी कैसे निकालते हैं, इनको ऐड कर लो, तो 10 आ गया, 10 प्लस 20 कितना होगा, 30 हो जाएगा, थर्टी प्लस थर्टी सिक्स कितना हो जाएगा, सिक्सटी सिक्स मैम। और मैम अगर हम यहाँ पे ट्वेंटी को ऐड कर लें, ठीक है, सो यहाँ पे आ जाएगा हमारा एटी सिक्स और एटी सिक्स में फोर्टीन को ऐड कर लेने ये कितना आ जाएगा, हंड्रेड आ जाएगा। क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी कर्व बना दिया, फ्रीक्वेंसी हमारे पास, सॉरी क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी हमने निकाल ली, फ्रीक्वेंसी हमने निकाल ली। अब बच्चों बारी है किसकी, अब बारी है मैम यहाँ पे ड्रॉ करने की, क्या हमारा यहाँ पे lorenz curve. सो बच्चों lorenz curve को कैसे ड्रॉ करना है, सिंपल सा है मैम। अगर हम बात करें जो ये है, ये ओ ई जो है मैम वो क्या है हमारा, अगर हम बात करें line of equal distribution, equal distribution जो है बच्चों ये होना चाहिए था, ठीक है। इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन की बात करें सो मैम ये वाला होना चाहिए था, पर एक्चुअल में ये इस तरह से हुआ, पहले ए पे, फिर बी पे, फिर सी पे, फिर डी पे, फिर ई पे। ये वाला क्या बता रहा है, ये वाला डिस्ट्रीब्यूशन ये lorenz curve को बता रहा है। सो मैम अगर हम बात करें O E is called the line of equal distribution since it would imply a situation like top 20 people earn। ठीक है बच्चों, अब जो ये ओ ई जो है बच्चों वो क्या बता रहा है, इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन को बता रहा है, ठीक है। अब बच्चों since it would imply a situation like top 20% people earn, और ये जो सिचुएशन क्या बता रही है कि जो टॉप 20 है वो क्या कर रहे हैं, अर्न कर रहे हैं। आगे हम कहेंगे ma'am 20% of total income and top 60% earn 60% of total income। ठीक है बच्चों, जो हमारा डेटा है उसी से थ्रू हमने ये टोटल इनकम टॉप 60% और ठीक है 20% जो इनकम है बच्चों टोटल इनकम की, ठीक है टोटल इनकम है उसका 20% जो है वो ज्यादातर लोग अर्न कर रहे हैं, सॉरी 20% जो है वो ज्यादा इनकम अर्न कर रहे हैं और रिमेनिंग जो इनकम है बच्चों वो 60% जो पीपल है वो अर्न कर रहे हैं, ये बता रखा है, ठीक है। The further the curve O A B C D from this line the greater is the inequality percentage of the distribution. अब बच्चों ये जो लाइन है ओ ए बी सी डी और ई, ये क्या बता रहा है, इनइक्वालिटी ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन बता रहा है। देखो अगर हम बात करें यहाँ पे इनकम का डिस्ट्रीब्यूशन देखो, परसेंटेज ऑफ टोटल इनकम देखो, इनकम का डिस्ट्रीब्यूशन कितना अलग तरीके से हुआ है, कितना ज्यादा डिफरेंस है। यहाँ पे अगर हम इस ग्रुप को देखें तो इनकी जो इनकम है 1.29% है, वहीं इनकी जो ग्रुप है यहाँ देखें तो इनकी इनकम है 32.39%, ठीक है, यानी कितना ज्यादा इनइक्वालिटी है, इक्वालिटी नहीं है बल्कि इनइक्वालिटी है, और ये वाला जो कर्व है वो इनइक्वालिटी को ही दिखाता है, ठीक है बच्चों। If there are two or more curve on the same axis, the one which is the farthest from line OE was the highest inequality. अब बच्चों हमारा OE जो था वो इक्वालिटी को बता रहा था, और बच्चों ये वाली जो लाइन है वो क्या बता रही है, इनइक्वालिटी को बता रही है। और बच्चों अगर बहुत ज्यादा डिफरेंस है इन दोनों लाइन में तो कहने का मतलब है हमारा जो dispersion है वो बहुत ज्यादा है, ठीक है, इनइक्वालिटी बहुत ज्यादा है इनकम में।
सो मैम यहाँ पे कैसे lorenz curve को यहाँ पे ड्रॉ करना है हमने देख लिया, और किस तरह से मैम इसको कैलकुलेट करते हैं, कौन कौन से स्टेप्स हैं ये भी हमने देख लिए। ठीक है बच्चों, आई होप सो कि आपको भी समझ में आया होगा। अब बच्चों अगर हम पूरे चैप्टर का कंक्लूजन देखें तो हमारे पूरे चैप्टर का कंक्लूजन क्या है? Although range is the simplest and calculated and understand it is unduly affected by extreme value. अगर हम देखते हैं बच्चों जो रेंज था हमारे लिए क्या था, सबसे सिंपलेस्ट वे था मेजर करने का Dispersion. पर मैम यहाँ पे अगर हम बात करें कि ये क्या होता है मैम, यहाँ पे जो इसकी एक्सट्रीम वैल्यू है वो क्या होती है, इफेक्ट हो जाती है। अगर एक्सट्रीम वैल्यू इफेक्ट होती है जिससे हमारा रेंज भी क्या हो जाएगा, यहाँ पे क्या हो जाएगा, चेंज हो जाएगा। पर अगर वैल्यू अंदर की वैल्यू है यानी एक्सट्रीम वैल्यू के अलावा जो वैल्यूज हैं अगर उसमें चेंजेस होता है सो हमारे रेंज पे कोई भी इम्पैक्ट नहीं पड़ेगा। QD is not affected by extreme value as it is based on only middle 50% of the data. वहीं बच्चों हमारा जो क्वार्टाइल डेविएशन है वो यहाँ पे जो एक्सट्रीम वैल्यू है उसके इफेक्ट होने से, ठीक है, जो एक्सट्रीम वैल्यू है उसको इफेक्ट नहीं कर पाती है। उसके अलावा ये जो है बेस्ड ऑन है किस पे है बच्चों, मिडल 50% ऑफ द डेटा, यानी ये मीडियन पे बेस्ड है। जैसे मीडियन को निकाला था हमने वैसे ही क्वार्टाइल डेविएशन को भी निकालते हैं। It is more difficult to interpret MD and SD, both are based upon deviation of value from their average. अब बच्चों थोड़ा हार्ड लेवल पे क्या आ गया, हमारा मीन डेविएशन और स्टैंडर्ड डेविएशन आ गया। पर ये मैम क्या है, एक्यूरेट डेटा देता है, पर इनसे जो डेविएशन है वो क्या कैसे निकलता है, वो एवरेज से निकलता है। इन दोनों में बच्चों ये डेटा एक दूसरे से कितना स्प्रेड है वो देखते हैं। इसमें देखते हैं बच्चों कैसे कि जो वैल्यू है एक दूसरे से जो एवरेज की वैल्यू निकलती है और एवरेज की वैल्यू से जो दूसरी वैल्यू है मैम उसमें कितना डिफरेंस है। ठीक है, MD calculate average as a deviation from the average but ignore sign of deviation and therefore appears to be unmathematically. अगर हम MD की बात करें, mean deviation, ma'am mean deviation बहुत अच्छे से कैलकुलेट होता है, ठीक है, बहुत सही हमें डेटा भी देता है, पर एक चीज इसमें सबसे बेकार है या फिर हम कह सकते हैं अनमैथमेटिकली हम उसको कह सकते हैं क्या कि यहाँ पे जो साइन होते हैं उनको वो इग्नोर करता है, सारे के सारे साइन पॉजिटिवली लेता है, जिससे कि जो डेटा है उसकी एक्यूरेसी क्या हो जाती है, कम हो जाती है। ठीक है, तो ये एक तरह से क्या है, अनमैथमेटिकली है। वहीं हम स्टैंडर्ड डेविएशन की बात करें, standard deviation attach attempt to calculate average deviation from mean. अब बच्चों जो स्टैंडर्ड डेविएशन है वो हम कैलकुलेट कैसे करते हैं, एवरेज डेविएशन से। जैसे कि हमने एमडी को करा था, it is based on all value and it is also applied for more advance statistical problem. वहीं बच्चों स्टैंडर्ड डेविएशन में अगर आपको याद है सो हम वहां पे क्या करते थे, साइन लेते थे, ठीक है, चाहे नेगेटिव साइन है उसको भी हम कंसिडर करते थे, चाहे पॉजिटिव साइन है उसको भी हम कंसिडर करते थे। अब बच्चों यहाँ पे सारी वैल्यू के बेस पे कौन होता था, स्टैंडर्ड डेविएशन और मीन डेविएशन दोनों होते थे, पर स्टैंडर्ड डेविएशन है मैम वो ज़्यादातर यूज होता है, वो रिलायबल है। और यहाँ पे सबसे ज़्यादा यूज होने वाला जो मेजरमेंट है वो स्टैंडर्ड डेविएशन ही है। और मैम ये एडवांस स्टैटिस्टिकल जो प्रॉब्लम्स हैं उसमें भी यूज होता है। वहीं हम कहेंगे it is most widely use measure of dispersion, और ये सबसे ज़्यादा यूज होने वाला डिस्पर्जन है। सभी जगह सबसे ज़्यादा कौन सा डिस्पर्जन यूज होता है, स्टैंडर्ड डेविएशन यूज होता है। सो स्टूडेंट्स, आज के सेशन में हमने absolute और रिलेटिव मेजरमेंट के बारे में पढ़ा था, उसी के साथ हमने कोएफिशिएंट निकालना देखा था सारे जो हमारे मेजरमेंट थे उनका। उसी के साथ हमने आज ग्राफिकल measure of dispersion यानी कि lorenz curve के बारे में पढ़ा, और उसके साथ ही हमने जो हमारा पूरे चैप्टर का जो कंक्लूजन था ये हमने देखा। सो आई होप सो कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। Thank you.